So hello everyone, how are you all? कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद करता हूँ आप सभी लोग अच्छे होंगे, आपकी पढ़ाई अच्छे से चल रही होगी। मैं आपका फ्रेंड, आपका कंपेनियन चित्रांश दाधिच इस थर्ड लेक्चर में आप सभी का स्वागत करता हूं। इससे पहले दो लेक्चर हमारे हो चुके हैं। फर्स्ट लेक्चर में हमने पूरी की पूरी स्टोरी देखी, वो भी एक अमेजिंग तरीके से। सेकंड लेक्चर में हम वर्ड टू वर्ड और सेंटेंस टू सेंटेंस ट्रांसलेशन देखते हुए चल रहे हैं और उसी का आगे की स्टोरी देखने के लिए अभी हम लोग लेक्चर थ्री देखने वाले हैं। ठीक है गाइस, तो अब तक की स्टोरी में क्या हो चुका है, फ्रेंड्स नाम का एक लड़का है, सुबह देरी से घर से निकला है। देरी से क्यों निकला है, एक तो निकलने में देर हो गई, दूसरा आज मार साहब जो है वो एम एम एल साहब हैं जो कि पार्टिसिपल्स पूछने वाले हैं फ्रेंच भाषा के, जो उसको बिल्कुल नहीं आते। पहले सोचता है कि भैया आज उड़ी मार लेता हूँ, बाहर चला जाता हूँ, घूम फिर लेता हूँ, नहीं जाऊँगा स्कूल। बाद में कहता है कि नहीं नहीं, मैं इन सारी चीज़ों को रेजिस्ट कर सकता हूँ, मैं इन सारी चीज़ों का विरोध करके भी स्कूल जाऊँगा। और ये सोच के भागना शुरू करता है। रास्ते में टाउन हॉल में देखता है भीड़ लगी हुई है, जो हमारा नोटिस बोर्ड है उसके सामने जो वहाँ पर बुलेटिन बोर्ड लगा हुआ है, लोग वहाँ इकट्ठे हुए हुए हैं। तभी वहाँ पर एक वॉचर नाम का एक लोहार रहता है जो उससे मस्ती मजाक करता है कि थोड़ा धीरे भागो भाई, इतना जोर से भागने की ज़रूरत नहीं है, प्लेंटी ऑफ टाइम में, पर्याप्त समय में तुम अपने स्कूल पहुंच जाओगे। पूरी तरीके से हाफा हुआ वो मिस्टर एम हैमिल के गार्डन के यहाँ पहुंचता है, स्कूल को ध्यान से देखता है, नोटिस करता है, बिल्कुल शांति है, आज कोई शोर शराबा यहाँ पर नहीं हो रहा है। धीरे धीरे बचते बचाते जैसे तैसे खिड़की तक पहुंचता है, खिड़की से देखता है अंदर की तरफ कि भैया सभी लोग अपनी अपनी जगह पर बैठ चुके हैं। और उसके बाद में कमरे के अंदर आता है, बड़ा घबराया हुआ सा, बड़ा डरा हुआ सा एम एम एल के सामने आता है। और एम एम एल से जो उसे डर लग रहा होता है कि भाई मारेंगे पीटेंगे, ऐसा कुछ भी नहीं होता, वो उसे कहते हैं आ जाओ आ जाओ बैठ जाओ, हम तुम्हारे बिना ही क्लास शुरू करने वाले थे। और वो बैठता है, थोड़ी सी शांति मिलती है। उसके बाद आसपास देखता है कि गांव के कुछ बूढ़े लोग भी वहां पर आज आकर बैठे हुए हैं। उसी समय एम एम एल साहब जो हैं अपनी कुर्सी से उठते हैं और कहते हैं कि आज जो मैं लेक्चर, आज जो मैं लेसन आप लोगों को देने वाला हूं वो मेरा लास्ट लेसन होने वाला है। और यहां तक की कहानी हम लोगों ने देख ली। अब देखते हैं इसके बाद में क्या होता है, किसके ऊपर क्या इस बात का प्रभाव पड़ता है, उसे अगले पार्ट में देखते हैं। चलिए तो गाइज हमारा नेक्स्ट पार्ट यहाँ पे क्या कहता है, the order has come from Berlin. Order जो हैं, जो कि जर्मनी की राजधानी है बर्लिन, बर्लिन से आ चुके हैं to teach only German in the schools of Alsace and Lorraine. कि भाई आज से केवल और केवल जर्मन भाषा जो है वो पढ़ाई जाएगी एल्सेस डिस्ट्रिक्ट और लॉरेन डिस्ट्रिक्ट के जो भी हमारे क्षेत्र है, यहाँ पर इन्हीं दो भाषाओं को पढ़ाया जाएगा। The new master comes tomorrow. नए जो शिक्षक हैं, नए जो टीचर हैं जर्मन भाषा के, वो कल आने वाले हैं। This is your last French lesson. और आज का ये जो पाठ होने वाला है ये तुम्हारा आखिरी फ्रेंच भाषा का पाठ होने वाला है, लास्ट फ्रेंच लेसन होने वाला है। कल से तो भैया तुम जर्मनी के रहने वाले हो गए, जर्मनी वासी हो गए, तो कल से तो तुम्हें जर्मन भाषा पढ़नी है, फ्रेंच भाषा पढ़ने का क्या काम।
I want you to be very attentive. मैं चाहता हूं कि आप बहुत ध्यान से आज के इस पार्ट को सुने, इस पार्ट को देखें। What a thunder clap. अब इतना एम एम एल साहब कहते हैं और उसके बाद में फ्रेंड्स अपनी भावनाओं को बताता है कि कैसा थंडर क्लैप था ये, कैसा वज्रपात था, एकदम से ऐसी झटके वाली खबर दी साहब ने कि हिल गया वो अंदर से पूरा कि यार ये क्या हो गया अचानक से, क्यों? These words were to me, यानी कि कैसे वज्रपात की तरह गिरे ये शब्द मेरे ऊपर। ओ द रेचेस, अरे धिक्कार है, अरे मेरा दुर्भाग्य। That was what they had put up at the town hall. तब उसे याद आता है, अच्छा यही बात उन्होंने वहां पर टाउन हॉल पे भी लिखी हुई है, इसीलिए वहां पर इतनी भीड़ लगी हुई थी, इसीलिए सारी की सारी जनता वहां पर इकट्ठी हुई हुई थी, इसीलिए वहां पर वॉचर जो है वो मुझे कह रहा था कि भैया अब कोई जल्दबाजी नहीं है जाने की, फ्रेंच भाषा तो जो तुम पढ़ने के लिए जा रहे हो वो तो कल से रहेगी नहीं, जर्मन भाषा पढ़नी है तुम्हें। माय लास्ट फ्रेंच लेसन, मेरा आखिरी फ्रेंच भाषा का पाठ होने वाला है। और बहुत ही भावावेश के साथ ये कहता है जैसे कि आखिरी पाठ, बस ये बोलते हुए अचानक से भावुक हो जाता है। वाई, क्यों? I hardly knew how to write, मुझे मुश्किल से पता है, ना के बराबर पता है कि कैसे लिखा जाता है। लिखा जाता है मतलब अगर फ्रेंच लिखने की बारी आ जाए तो मुझे मुश्किल से ही पता है कि फ्रेंच भाषा कैसे लिखी जाती है। I should never learn any more, अब मैं जीवन में आगे कभी भी फ्रेंच नहीं पढ़ पाऊंगा। I must stop there then, अगर ऐसा था तो मुझे वहीं रुक जाना चाहिए था, वहीं खेतों में घूमने चला जाता, चिड़िया चहचहाते हुए देख लेता और वही उड़ी मार लेता, टाइम पास कर लेता वहीं पे। Oh how sorry I was for not learning my lessons, अरे मैं कितना शर्मिंदा हूं कि मैंने अपने पाठों को नहीं पढ़ा। जो भी आज तक मुझे पढ़ने के लिए कहा गया, जो भी मुझे रेडी करने के लिए कहा गया, तैयार करने के लिए कहा गया, वो सब मैंने नहीं पढ़ा, नहीं तैयार किया। अभी अभी इलेवेंथ से जो ट्वेल्थ में आए हैं वो अपने इलेवेंथ के रिजल्ट की ओर एक बार देखेंगे और उसके बाद जिस दिन परीक्षा देने बैठेंगे या जिस दिन परीक्षा देने बैठे हुए थे पिछली बार, वो क्षण याद करेंगे तो उनको याद आएगा, अरे भाई हर साल अप्रैल में प्लानिंग करता हूं कि इस साल शुरुआत से पढ़ाई करूंगा, सेशन शुरू हो गया है, शुरुआत से पढ़ाई करूंगा, लास्ट तक जाते जाते मेरे ऊपर कोई प्रेशर नहीं आएगा, कोई मेरा बैकलॉग नहीं रहेगा, कुछ नहीं छूटेगा, सब टाइम पे मेरा तैयार होगा। जब मैं आठवीं में था तब भी अप्रैल में यही सोचा, और जब आठवीं की परीक्षा दी तब भी कंडीशन यही थी कि मुझे कुछ नहीं आता। नाइन्थ में भी यही सोचा, परीक्षा के टाइम में हालत खराब। टेंथ में भी यही सोचा साल भर पढ़ूंगा, परीक्षा के टाइम हालत खराब। इलेवेंथ में भी यही सोचा कि भाई इस बार तो अप्रैल से ही पढ़ूंगा, और परीक्षा आते आते हालत खराब। आज फिर आप लोगों के सामने वही समय वापस आ गया है।
आपका रिजोल्यूशन आप ले सकते हैं आज मेरे साथ कि सर आपका जो भी लेक्चर आएगा हम उसे ज़रूर देखेंगे, उससे ज़रूर पढ़ेंगे। हो सकता है हमारी प्रैक्टिस कभी कम होगी, कभी ज़्यादा होगी, कभी हम बहुत ध्यान से कर पाएंगे, कभी नहीं कर पाएंगे, बट एटलीस्ट कॉन्टिन्यूटी में हम लोग इंग्लिश ज़रूर पढ़ेंगे। कॉन्टिन्यूटी में आपके साथ ही हम लोग पढ़ेंगे, ताकि जब परीक्षा का समय आए तब तक कम से कम हर चैप्टर हमें अच्छे से ध्यान हो, ग्रामर के रूल्स हमें अच्छे से ध्यान हो, letter writing, notice writing, report writing, इनमें किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, कैसे इन्हें लिखा जाना चाहिए, सारी चीज़ें ठीक से पता हो, ताकि जो फ्रेंड्स कह रहा है वो हमें ना कहना पड़े। क्या कह रहा है friends? Oh how sorry I was for not learning my lessons. मैं कितना शर्मिंदा हूं, मैं कितना परेशान हूं, मैं कितना दुखी हूं कि मैंने अपने लेसन्स को टाइम पर नहीं पढ़ा। फॉर सीकिंग बर्ड्स, कभी मैं बर्ड्स के एग यानी चिड़ियाओं के अंडे खोजने चला जाता था। और going sliding on the सार, कई बार फिसल पट्टी पे फिसलने के लिए चला जाता था। आपके भी बहुत सारे पिछले साल कारण रहे होंगे जिस वजह से आप पढ़ नहीं पाए होंगे। याद करो अपने कौन-कौन से कारण हैं, साल भर किन-किन चीजों में बिजी थे बेटा, जिस वजह से लास्ट तक एग्जाम आने तक भी टॉपिक और चैप्टर्स प्रिपेयर नहीं हो पाए थे। जैसे ये याद कर रहा है ना, आप भी याद कर लो कि पिछले साल आपके कौन-कौन से कर्म रहे थे और कैसे कर्म है वो तो आप जानते ही हो। <laughs> माय बुक्स, मेरी किताबें, that had seemed such a nuisance, जो आज तक मुझे ऐसी प्रतीत होती थी, ऐसी लगती थी जैसे कि क्या बकवास किताबें हैं, समझ में ही नहीं आती। बच्चे ऐसे पानी पी पी करके कोसते हैं इंग्लिश को, सर समझ में ही नहीं आती इंग्लिश, सर रीडिंग ही नहीं आती, सर पढ़ना ही नहीं आता, सर ट्रांसलेशन नहीं हो पाता। लेकिन जब मैं कहता हूं कि बेटा जब मैं एक एक लाइन बोल करके पढ़ा रहा हूं, अपनी किताब सामने खोल लो, जब मैं बोल रहा हूं उसके साथ साथ में तुम भी बोलते हुए चलो, तुम्हारी रीडिंग अच्छी हो जाएगी। वो नहीं करना, बेड पे लेट करके और फोन चलाएंगे, फोन देखेंगे, ऐसे तो स्टडी करेंगे, लेकिन बाद में कहेंगे sir English book is a nuisance, ये तो बकवास किताब है, इतनी घटिया किताब हमने आज तक नहीं देखी। तो जो किताबें पहले न्यूसेंस लगती थी, बकवास लगती थी, अ वाइल अगो, एक क्षण पहले, सो हैवी, इतनी भारी लगती थी, टू कैरी, कि उन्हें ढोकर ले जाना पड़ता था, ऐसे कंधे पर उठाकर लेके जाना पड़ता है। माय ग्रामर, मेरे व्याकरण की किताब, and my history of saints, और संतों के इतिहास की मेरी जो किताब है वो भी, वर ओल्ड फ्रेंड्स नाउ, अब पुराने मित्र जैसे लग रहे हैं। पुराने मित्र जैसे किताबें तो अपने इंडियंस को नहीं लगती, ये तो इसको लग रहा है क्योंकि अच्छा बच्चा है। अपने को लगते हैं कि जो टीचर्स <laughs> एग्जाम में, क्लास में पढ़ा रहे होते हैं, जो टीचर्स बहुत खराब लगते हैं पढ़ाते समय, वही टीचर जब पेपर देते टाइम सामने आते हैं तो भगवान का स्वरूप लगते हैं कि सर कुछ तो बता दो, एक आध आंसर बता जाओ ताकि हम पास तो हो जाएं इस साल कम से कम। तो वही चीज़ है कि किताबें जो पहले बिल्कुल बकवास लगती थी, इतनी भारी लगती थी कि भाई इनको ढोके घर से स्कूल आओ, स्कूल से घर जाओ, वे अब पुराने मित्र के समान, पुराने दोस्तों के समान लग रही थी। Now that I couldn't give up, अब ऐसी लग रही थी कि मैं इन्हें छोड़ नहीं सकता था, यानी मेरे लिए इन किताबों को छोड़ना संभव नहीं था। एंड एम हैमल टू, और हमारे सर जो हैं एम हैमल सर, वो भी the idea that he was going away, यह विचार कि अब वो हमसे हमेशा के लिए यहाँ से दूर चले जाएंगे, that I should never see him again, मैं उन्हें फिर कभी नहीं देख पाऊंगा, मैं उनसे फिर कभी नहीं मिल पाऊंगा, made me forget all about his ruler and how cranky he was. ये जैसे ही विचार मन में आया कि अब बस आखिरी बार है जब सर के साथ है, उसके बाद सर से कभी नहीं मिल पाएंगे, तो मैं पूरी तरह से भूल गया उनकी लोहे की छड़ी के बारे में और इस बारे में भी कि वो कितने सनकी नेचर के हैं कि फटाफट से किसी भी बात पे उनको गुस्सा आ जाता है, पीटना शुरू कर देते हैं। मैं ये सारी चीज़ें भूल गया। पुअर मैन, पुअर मैन का मतलब यहाँ पर क्या है? बेचारा आदमी। क्या है यहाँ पे? बेचारा आदमी, बेचारे सर, ठीक है। It was in honour of his this last lesson that he had put on his fine Sunday clothes. तो बेचारा व्यक्ति, ये उनके सम्मान में आज का आखिरी पाठ है जब उन्होंने अपने अच्छे संडे वाले कपड़े पहने हैं। And now I understood why the old man of the village were sitting there. और अब मैं ठीक तरीके से समझ पा रहा हूं कि ऐसा क्यों है कि गांव के बूढ़े व्यक्ति जो हैं वो यहां आकर कक्षा में पीछे की ओर बैठे हैं, in the back of the room, के कक्षा में या कक्षा कक्ष में पीछे जो बुजुर्ग व्यक्ति बैठे हैं वो क्यों आए हैं? वह इस व्यक्ति के प्रति, टीचर के प्रति सम्मान व्यक्त करने के लिए आए हैं कि इतने लंबे समय तक, 40 सालों तक उन्होंने निष्ठापूर्ण तरीके से फ्रेंच सिखा करके जो इस समाज की सेवा की है उसके लिए हम बहुत ही आभारी हैं। लॉट्स ऑफ ग्रेटिट्यूड शो करने के लिए आए हैं कि भाई हम आपके प्रति आभार व्यक्त करते हैं। It was because they were sorry too, ये ऐसा इसलिए था क्योंकि वे भी इस बात से दुखी थे, वे भी उस बात से शर्मिंदा थे that they had not gone to school more, कि वे ज्यादा स्कूल नहीं गए। It was their way of thanking our master for his 40 years of faithful service. ये उनका एक तरीका था, वे का मतलब रास्ता नहीं है, ये उनका एक तरीका था धन्यवाद देने का उनके मास्टर को, उनके टीचर को, for his 40 years of faithful service, उनके 40 सालों के निष्ठापूर्ण सेवा के लिए, and of showing their respect for the country that was there, theirs no more. और वे सम्मान प्रदर्शित करने आए थे अपने देश के प्रति जो कि अब उनका देश नहीं रहा था। ऐसा क्यों कह रहे हैं कि भाई उनका देश नहीं रहा था? क्योंकि उनका देश है फ्रांस, और ये जो दो डिस्ट्रिक्ट हैं लॉरेन एंड एल्सेस, ये दोनों के दोनों अब फ्रांस देश का हिस्सा नहीं थे, ये जर्मन का हिस्सा बन गए थे, जर्मनी देश का हिस्सा बन चुके थे। तो अब ये देश भी उनका नहीं रहा था। तो इस देश के प्रति जो भाषा के माध्यम से वो सम्मान प्रकट करना चाहते थे, अंतिम बार अपने देश को और अपने सम्मान को, अपने भाषा को प्रकट करने के लिए यहाँ पर आए थे, यहाँ पर उपस्थित हुए थे। While I was thinking of all this, जब मैं इन सारी चीजों के बारे में सोच रहा था, विचार कर रहा था, मेरे दिमाग में ये सारी चीजें चल रही थी, I heard my name called, मैंने सुना कि मेरा नाम पुकारा गया है। It was my turn to recite, अब मेरी बारी थी कि जो भी सर कह रहे हैं उसे मैं दोहराऊं, उसे मैं कहूं, उसे मैं बोलूं। What would I not have given to be able to say that dreadful rule for the participle all through. मैं क्या कुछ नहीं कर सकता था, मतलब अगर मेरे मन में आता या मेरे बस में होता तो मैं सब कुछ कर देना चाहता था कि भयानक जो रूल्स हैं पार्टिसिपल के उन्हें बिल्कुल सही तरीके से बोलूं, वेरी लाउड, बहुत जोर से, एंड क्लियर, और बिल्कुल स्पष्ट रूप से, विदाउट वन मिस्टेक, बिना एक भी गलती किए। मैं क्या कुछ करने को तैयार नहीं था, मैं कुछ भी कर सकता था कि बस एक बार आज के दिन स्पष्टतया इस बात को मैं बोल पाऊं। But I got mixed up on the first words, यानी कि मैं पहले ही शब्द में उलझ गया, यानी पहला ही शब्द मैं ठीक से नहीं बोल पाया। एंड स्टूड there, और वहाँ खड़ा रहा, holding on to my desk, अपनी डेस्क को पकड़े हुए। माय हार्ट बीटिंग, मेरा, मेरा दिल जो है बहुत जोर से धड़क रहा था। And not daring to look up, और मैंने बिल्कुल साहस नहीं किया, मेरी बिल्कुल हिम्मत नहीं थी कि मैं ऊपर सामने की तरफ अपने सर की ओर देख पाऊँ, मिस्टर एम हैमल की ओर देख पाऊँ। I heard, मैंने सुना, M Hamel say to me, mister M Hamel जो हैं उन्होंने मुझसे कहा, आई वोंट स्कॉल्ड यू, मैं तुम्हें डांटूँगा नहीं, लिटिल फ्रेंड्स, छोटे friends, you must feel bad enough, तुम पहले ही काफी बुरा महसूस कर चुके हो, मतलब तुम आत्मग्लानि में, गिल्ट में पहले ही इतना बुरा महसूस कर चुके हो कि मैं तुम्हें डांटूँगा नहीं। सी हाउ इट इज, देखो कैसे है ये, देख रहे हो तुम, तुम सामने ही देख सकते हो कि कैसे हो रहा है ये। Every day we have said to ourself, हर बार प्रतिदिन हम अपने आप से कहते हैं, वाह अरे छोड़ना यार, I have plenty of time, अरे अभी तो बहुत टाइम पड़ा है, अभी तो पढ़ लेंगे, अभी तो अप्रैल ही चल रहा है, कर लेंगे, अभी तो क्या है, अभी तो शुरुआत ही तो हुई है। आई Learn it tomorrow, मैं इसे कल तैयार कर लूँगा, मैं इसे कल पढ़ लूँगा, मैं कल इसे याद कर लूँगा। And now you see where we have come out, और अब हम देख सकते हैं कि हम कहाँ पहुँच गए हैं, कि अब हमारे पास समय ही नहीं है। आह, दुख के साथ कहता है that's the great trouble with Alsace, यही सबसे बड़ी परेशानी है, यही सबसे बड़ी मुसीबत है एल्सेस और यहाँ के लोगों के साथ। She puts off learning till tomorrow, कि यहाँ के या एल्सेस जो है, एल्सेस के लोग जो हैं, ये पढ़ाई को कल पर छोड़ देते हैं। मस्ती कब करनी है? आज। बदमाशी कब करनी है? आज। मूवी कब देखनी है? आज। वेब सीरीज कब देखनी है? आज। पढ़ाई कब करनी है? कल। फिर अगला दिन आ गया, फिर पढ़ाई कब करनी है? कल। फिर अगला दिन आ गया, फिर पढ़ाई कब करनी है? कल। तो ये कल तो कभी आता नहीं, आज कभी जाता नहीं, स्थिति यही बनी रहती है। Now those fellows out there will have the right to say you. अब वो जो बाहरी लोग आ रहे हैं ना, जर्मन वाले, पर्शियंस जो आ रहे हैं, उनके पास ये कहने का पूरा पूरा अधिकार है, वो तुमसे कह सकते हैं हाउ इट इज, ये कैसे हो रहा है भाई। You pretending to be Frenchman, तुम दिखावा तो ऐसे करते हो जैसे कि तुम फ्रांसीसी लोग हो, and yet you neither speak nor write your own language, और फिर भी तुम ना तो बोल सकते हो और ना ही लिख सकते हो अपनी खुद की भाषा। तो भाई तुम कैसे फ्रांसीसी हो, कैसे फ्रेंचमैन हो तुम? ना तो तुम्हें अपनी भाषा बोलनी आती है ना ही लिखनी आती है। But you are not the worst poor little friends, लेकिन तुम सबसे बुरे नहीं हो छोटे बेचारे लिटिल फ्रेंड्स, यानी कि तुम्हारी इतनी गलती नहीं है, तुम इतना भी आत्मग्लानि में मत आओ, गिल्ट में मत आओ कि भाई लगता है मैं ही सबसे बुरा हूं, तुम सबसे बुरे नहीं। We have all a great deal to reproach ourselves with, यानी हम सभी ने कुछ ना कुछ ऐसा किया है कि हम सभी निंदा के पात्र हैं, यानी हम सभी ने कुछ ना कुछ ऐसी गलतियां की है जिसमें जितना दोष तुम्हारा है कि तुमने पढ़ाई नहीं की, उतना ही दोष हम सब सभी लोगों का भी है। आगे मिस्टर एम एम एल बताएंगे कैसे है ये दोष। Your parents were not anxious enough to have you learn. आपके माता-पिता जो हैं, आपके पेरेंट्स जो हैं, उन्होंने कभी इस बात की ज्यादा चिंता नहीं की कि तुम पर्याप्त तरीके से पढ़ाई कर सको। They prefer to put you to work on a farm और एट द मिल्स. उन्होंने पसंद किया, उन्होंने प्रेफर किया कि या तो तुम्हें खेतों में काम करने के लिए भेज दिया जाए या मिल यानी कि फैक्ट्री जो है वहां काम करने के लिए भेज दिया जाए। So as to have a little more money, ताकि उन्हें थोड़ा और पैसा घर चलाने के लिए तुम्हारे सहायता से मिल सके। एंड आई, और मैं, I have been to blame also, मैं भी वह व्यक्ति हूं जिस पर ब्लेम किया जाना चाहिए। Have I not often sent you to water my flowers instead of learning your lesson? क्या कई बार ऐसा नहीं हुआ कि मैंने तुम लोगों को भेज दिया कि भाई मेरे गार्डन में जो पेड़ पौधे लगे हैं वहां जाकर उन्हें पानी पिलाओ, बजाय इसके कि मैं तुम्हें तुम्हारे लेसन्स पढ़ाता। तो मैंने भी तो पढ़ाने की बजाय तुम्हारे से बाहर का काम करवाना पसंद किया, तो मैं भी कोई दूध का धुलावा नहीं हूं, मेरे ऊपर भी ब्लेम लगना चाहिए। And when I wanted to go fishing, और जब मैं फिशिंग करने, मछली पकड़ने जाना चाहता था, did I not just give you a holiday, क्या मैंने तुम्हें छुट्टी नहीं दे दी कि चलो भाई आज की क्या है, आज छुट्टी, किस बात की छुट्टी, वाला मार साहब जा रहे हैं मछली पकड़ने, <laughs> तो उस बात की छुट्टी नहीं कर दी कई बार मैंने। तो ये भी देखने वाली बात है कि तुम्हारे माता-पिता ने ये चाहा कि तुम भाई खेतों में काम कर लो, मिल में काम कर लो, ताकि उन्हें दो पैसा और मिल जाए। तुम तो तुम तो तुम ही हो, वैसे तुम्हारे को तो उड़ी मारने की सूझती रहती है, तुम्हें पढ़ने का कोई चेता नहीं। क्या मेरी गलती नहीं है कि जब भी पढ़ाने की बारी आती थी कई बार मैं तुम्हें पेड़ पौधों में पानी डालने के लिए भेज देता, मुझे कभी फिशिंग करने जाना होता, मछली पकड़ने जाना होता तो उस दिन तुम्हारी छुट्टी कर देता। तो भैया हम में से दूध में से धुलावा कोई भी नहीं है। यहीं पर ग्रामर का एक रूल है, वो ग्रामर का रूल आप लोग मुझे बताओगे कि जब भी कोई गलत कार्य होता है, जब भी कोई बुरा कार्य होता है और उस बुरे कार्य को करने वाले तीन लोग हों, बात को ध्यान से सुनना, ये एक तरह की पहेली है, जो ढूंढेगा, जो आंसर देगा, कमेंट बॉक्स में आंसर देना, मैं देखता हूं कौन-कौन आंसर दे रहा है। इलेवेंथ वालों के काफी स्टूडेंट्स के नाम याद है मुझे, अभी भी मैंने पिछले साल पढ़ाया है इसलिए। तो मुझे बताना कि जब भी कोई गलत कार्य होता है, जब भी कोई अपराध होता है, जब भी कोई नुकसान होता है, और नुकसान करने वाले तीन लोग होते हैं, कितने लोग होते हैं? तीन लोग होते हैं, और इन तीनों लोगों के लिए प्रोनाउन का इस्तेमाल किया जाता है आई, यू और ही। तो इस प्रोनाउन का सही क्रम क्या होगा? क्या आई, यू और ही लिखा जाएगा, यू, आई और ही लिखा जाएगा, ही, आई और यू लिखा जाएगा? कैसे लिखोगे? इसका सही तार्किक क्रम क्या होना चाहिए मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना, ठीक है? क्योंकि यहां पर उसने तीनों की निंदा की है, भाई तुम भी गलत हो, मैं भी गलत हूं, तुम्हारे माता-पिता जो घर बैठे हैं वो भी गलत है। तो प्रोनाउन में कौन सा यहां पर रूल अप्लाई होगा? Then from one thing to another, उसके बाद एक चीज से दूसरी चीज पर M Hamel went on to talk of French language. Mister M Hamel जो है कभी इसकी कभी उसकी कभी इसकी कभी उसकी बात करते करते आगे से आगे बोलते चले गए और फ्रेंच लैंग्वेज के बारे में बात करते रहे। Saying that it was the most beautiful language in the world, ये कहते हुए कि फ्रेंच जो है दुनिया की सबसे सुंदर भाषा है, द क्लियरेस्ट सबसे शुद्ध भाषा, द मोस्ट लॉजिकल सबसे ज्यादा तार्किक भाषा, that we must guard it among us, कि हमें इसकी रक्षा करनी होगी अपने ही लोगों के बीच में, एंड नेवर फॉरगेट इट, और इस भाषा को हमें कभी भूलना नहीं है। Because when a people enslaved, क्योंकि जब भी लोगों को गुलाम बनाया जाता है, as long as they hold fast to their language, और जब तक वे अपनी लैंग्वेज पर अपनी पकड़ बनाए रखते हैं, अपनी लैंग्वेज को जाने नहीं देते, अपनी लैंग्वेज को, अपनी संस्कृति को, अपनी सभ्यता को, अपनी भाषा को छोड़ते नहीं है, उसे अपने साथ बनाए रखते हैं, उसे अपनी पहचान की तरह बनाए रखते हैं, their language, it is as if they had the key to their prison. तब तक ऐसा रहता है जब तक उनके पास जिस भी कैद में वो चले गए हैं उससे निकलने की चाबी उनके पास हमेशा उनके भाषा के रूप में रहती है। आज तुम जबरदस्ती मुझसे जर्मनी बुलवा करके, जर्मन भाषा बुलवा करके कह सकते हो कि भाई तुम जर्मन हो, लेकिन जब तक मैं अपनी फ्रेंच भाषा को नहीं छोड़ूँगा, मैं हमेशा एक सच्चा फ्रेंचमैन बना रहूँगा और हमेशा एक संभावना बनी रहेगी कि मैं फिर से फ्रेंचमैन बनकर के अपना जीवन जीऊंगा। बगैर मतलब मुझे जर्मन इंसान नहीं बनना है, मुझे जर्मन आइडेंटिटी को एक्सेप्ट नहीं करना है, ये मेरी पहचान नहीं है। मेरी पहचान फ्रेंच के रूप में है कि मैं फ्रांस का निवासी हूं, मैं फ्रांसीसी हूं, यही मेरी पहचान है और इसी पहचान को मैं रखूंगा। लेकिन कब? जब मैं अपनी भाषा पर पकड़ बनाए रखूंगा, होल्ड फास्ट, जब मैं उस पर अपनी पकड़ रखूंगा, कभी भी उस भाषा को अपने से अलग नहीं करूंगा। ठीक है, नेक्स्ट आता है then he opened a grammar and read us our lesson. उसके बाद उन्होंने ग्रामर की एक किताब खोली और हमारे लिए एक लेसन पढ़ा। I was amazed, और मैं ये देख करके चौंक गया, टू सी, ये देख करके how well I understood, अरे यार कितना अच्छी तरीके से समझ में आ रहा है, कितना बढ़िया तरीके से समझ में आ रहा है। इट, यानी इस लेसन को मैं कितना अच्छे से समझ पा रहा हूं। All he said seemed too easy, जो कुछ भी सर समझा रहे थे, जो कुछ भी सर बोल रहे थे, बहुत आसान लग रहा था यार, बहुत इजी लग रहा था। अब इसके दो कारण हो सकते हैं, so easy, so easy, I think मैंने ये भी सोचा that I had never listened so carefully, कि आज तक मुझे समझ में क्यों नहीं आया, क्योंकि मैंने ध्यान से सुना नहीं, और अगर मैंने ध्यान से नहीं सुना तो फिर कैसे समझूंगा। And that he had never explained everything with so much patience, और ये भी एक कारण है कि भाई आज जितना धैर्य से, जितना प्यार से, जितना तरीके से, जितना धीरे धीरे सर हमें फ्रेंच भाषा का एक ग्रामर का लेसन पढ़ा रहे हैं, आज तक सर ने भी हमें कभी इतने प्यार से या इतने धैर्य से, इतने पेशेंस ने नहीं पढ़ा है। तो दोनों कारण है भाई, मैंने भी आज तक ध्यान नहीं दिया और सर ने भी इतना प्यार से कभी पढ़ाया नहीं। भाई मैं तो प्यार से पढ़ा रहा हूँ, मुझसे तो कम से कम मेरे सब्जेक्ट को तो तैयार करो अच्छे से, मैं तो डांटता पीटता भी नहीं हूँ, हैं एम एम एल सर की तरह। तो भाई दोनों चीज़ें हैं। अब अगर किसी को समझ में नहीं आ रहा तो इसका मतलब वो फ्रेंड्स वाली कैटेगरी में जाएगा, ध्यान से पढ़ नहीं रहा, ध्यान से बात सुन नहीं रहा। ध्यान से सुनोगे तो समझ में आएगा। मैं भी धैर्य से, पेशेंस से धीरे धीरे पढ़ा रहा हूं, ठीक है। तो उसको ये दोनों बातें लगी। It seemed almost as if the poor man wanted to give us all he knew before going away. ऐसा लग रहा था, ऐसा प्रतीत हो रहा था लगभग कि बेचारा आदमी, इसके पास जो कुछ भी है, जो कुछ भी ये जानता है, यहां से जाने से पहले वो सारी चीजें, वो सारा ज्ञान, वो सारा एक्सपीरियंस हमें दे करके चला जाए। In a one single stock, एक बार में, कि जो कुछ मेरे अंदर है फ्रेंच भाषा को लेकर के मैं सब कुछ इन बच्चों को दे जाऊं। And to put it all into our heads at one stroke, और एक ही झटके में सारी बात हमारे दिमाग में बैठ जाए। आफ्टर द ग्रामर, ग्रामर का लेसन होने के बाद we had a lesson in writing. हमारा एक और पार्ट हुआ, हमारी एक और सेशन हुआ जिसमें हमें फ्रेंच भाषा को लिखना था, लेखन का एक पार्ट हुआ। That day M Hamel had new copies for us. उस दिन मिस्टर एम हैमल जो है वो हमारे लिए नई कॉपीज लाए थे। Written in a beautiful round hand, जिसमें ऐसे हाथ घुमा करके राउंड हैंड में बहुत सुंदर लिखे हुए थे, फ्रांस एल्सेस, फ्रांस एल्सेस। फ्रांस देश का नाम, एल्सेस इनके जिले का नाम। They looked like little flags, वो ऐसे लहलहाते हुए छोटे झंडों की तरह प्रतीत हो रहे थे। एवरीवेयर इन द क्लासरूम, और ऐसा लग रहा था कि झंडे जो हैं ये लहरा रहे हैं सभी जगह क्लास में। Hung from the rod on the top of our desk, एक रॉड, रॉड इसे कहते हैं, छड़ जो होती है ना, छड़ी जो होती है जिस पर झंडे को लगाया जाता है, वो हमारी डेस्क के ऊपर लगे हुए हैं और उस पर झंडे लहरा रहे हैं। You ought to have seen how everyone set to work, आपको देखना चाहिए। अब ये यहाँ पे हमसे कह रहा है, हम लोगों से जो हम पाठ को पढ़ रहे हैं, आपको देखना चाहिए कि उस दिन सारे के सारे लोग शांति से उस काम को करने में, राइटिंग लेसन में जो काम दिया गया है उसको करने में लगे हुए हैं। कैसे लगे हुए हैं? हाउ क्वाइट इट वॉज, सब चुपचाप, ना कोई बातें कर रहा है, ना कोई दाएं बाएं देख रहा है, सब चुपचाप अपने काम में लगे हुए हैं। कितनी शांत वातावरण, कितनी शांति थी यहां पर जब सब अपना अपना काम कर रहे थे। The only sound was the scratching of the pens over the paper. एकमात्र आवाज जो आ रही थी, कागज पर आपका जो पेन रगड़ने की आवाज होती है ना, इस तरह की, ऐसी आवाज आ रही थी और कुछ आवाज नहीं आ रही थी। वंस सम बीटल्स, और एक बार क्लास के बीच में, राइटिंग के बीच में ऐसा भी हुआ, छोटे-छोटे कीड़े, भंवरे जो है उड़ करके क्लास में आ गए। But nobody paid any attention, लेकिन किसी ने उन पर कोई ध्यान नहीं दिया, टू देम, उन पर, कीड़ों पर।
Not even the littlest one, बल्कि छोटे से छोटे बच्चे भी जिनका ध्यान इतनी सी आवाज आने पर भी भटक जाता है, उन्होंने भी उन बीटल्स की तरफ कोई ध्यान नहीं दिया। वो भी बहुत ही सम्मानजनक तरीके से अपने अपने काम में लगे रहे। Who worked right on the tracing their fish hooks, यानी वो जो हमेशा ऐसे काम करते रहते हैं कि अपने फिश हुक्स, मतलब छोटी से छोटी चीजों में भी डाइवर्ट जिनका ध्यान हो जाता है, उन्होंने भी आज उनकी तरफ कोई ध्यान नहीं दिया। As if that was French too, जैसे कि वो भी फ्रेंच भाषा में लिखने का, जानने का, समझने का पूरा प्रयास कर रहे हैं। On the roof the pigeons cooked, फिर छत पर हमें कबूतरों के कूकने की आवाज आई, वेरी लो, जो बहुत ही धीमी आवाज थी। And I thought to myself, और मैं अपने मन में ही सोचने लगा, will they make them sing in German? क्या भैया जब जर्मन वाले ये लोग आ जाएंगे तो या कबूतरों से भी कह देंगे क्या कि भाई आज के बाद अगर तुम्हें कूकना है तो फ्रेंच भाषा में या अपनी भाषा में मत कूकना, तुम्हें जर्मन भाषा में कूकना पड़ेगा। क्या उन्हें भी जर्मन भाषा में गाने के लिए बाध्य करेंगे? इवन द पिजन्स, क्या पक्षियों को भी, कबूतरों को भी? Whenever I looked up from my writing I saw, जब कभी मैंने ऊपर यानी सामने की तरफ देखा अपनी राइटिंग से नजर हटाकर, I saw मैंने देखा M Hamel sitting motionless. Mister M Hamel जो है बिना हिले डुले निश्चल से बिल्कुल ढले हुए से, कोई मोशन नहीं कर रहा, बस बिल्कुल उदास से एक जगह स्थिर होकर के बैठे हुए हैं। I saw M Hamel sitting motionless in his chair, उनकी चेयर में, gazing first at one thing then at another, और बस घूर रहे हैं, कभी एक चीज को देखते हैं फिर थोड़ा सा दूसरी चीज को देखने लग जाते हैं, ऐसे बस बिल्कुल मोशनलेस, बिल्कुल बेजान से दिखाई दे रहे हैं, ऐसे लग रहे हैं, है ना। गेजिंग फर्स्ट थिंग, पहले किसी एक चीज को घूर के देखते हैं, उसके बाद दूसरी चीज को। As if he wanted to fix in his mind just how everything looked in that little school room, जैसे कि वो बस अपने दिमाग में फिक्स कर लेना चाहते हैं, जमा लेना चाहते हैं कि कक्षा में, इस छोटे से स्कूल की कक्षा में कौन सी चीज कहां लगी हुई थी, कैसा दिखता था कमरा, कैसे डेस्क लगी हुई थी, कैसे घड़ी लगी हुई थी, दरवाजे कैसे थे, खिड़कियां कैसी थी, कलर कैसा था, छत कैसी थी, हर चीज को वो अपने दिमाग में जमा लेना चाहते हैं। वो जाते जाते स्कूल की मेमोरीज लेकर के जाना चाहते हैं कि वो विजुअलाइज कैसा होता था, मेरा स्कूल दिखता कैसा था, मैं कभी भूल ना जाऊं। तो याद करना चाहते हैं, याद रखना चाहते हैं कि मेरा स्कूल कैसा दिखता था, है ना। तो उसी तरह का भाव यहां पर हमें देखने को मिल रहा है। फैंसी, सोचने की बात है। For 40 years he had been there in the same place, इसी जगह पर वो पिछले 40 सालों से हैं। With his garden outside the window, जहां बाहर खिड़की से बाहर देखें तो उनका गार्डन दिखाई देता है। His class in front of him, और उनकी कक्षा उनके सामने दिखाई देती है। जस्ट लाइक दैट, बिल्कुल वैसे ही जैसे अभी दिखाई दे रही है। Only the desk and benches Had been worn smooth, बस केवल जो डेस्क है और बेंचेस है वो थोड़ी सी टूट फूट गई है कहीं से, और कहीं से बार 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 हाथ रखने की वजह से स्मूथ हो गई है, चिकनी हो गई है। The walnut trees in the garden, और अखरोट के पेड़ जो गार्डन में दिखाई दे रहे हैं, वर टॉलर, बस पहले वो छोटे थे, अब वो काफी 40 सालों में लंबे हो गए हैं। And the hopvine that had been planted himself twined about the window, और ये होपवाइन जो है, ये इस तरह की बेल जो है, जो इन्होंने खुद ने अपने हाथों से उगाई थी। ट्विंड का मतलब दो भागों में बट गई है। ट्विंड का मतलब क्या है, यहाँ से खिड़की के दोनों ओर दो भागों में बट गई है। About the window to the roof, और बट करके ऊपर छत की तरफ बढ़ गई है। How it must have broken his heart to leave it all, किस तरीके से उनका दिल जो है वो टूट गया होगा जब उन्हें ये महसूस करना पड़ रहा है, इस चीज को बार-बार समझना पड़ रहा है कि मुझे ये सब छोड़ करके जाना पड़ेगा। उनके हाथ का उगाया हुआ वॉलनट ट्री, उनके हाथ की उगाई हुई होप वाइन, और वो देख रहे हैं कि मेरे सामने यहाँ से छत तक पहुँच गई है, दो भागों में बट करके, और अब आज के दिन मुझे ये सब छोड़ करके हमेशा के लिए यहाँ से जाना होगा। तो वो इन सारी बातों को देख रहे हैं। पुअर मैन, बेचारा आदमी। To hear his sister moving about in the room above, और वो अपनी बहन को सुनते हैं जो सामान को इधर उधर सरका रही है ऊपर वाले कमरे में। पैकिंग देयर ट्रंक्स, उनके बक्सों को, उनके सूटकेस को पैक कर रही है। For they must leave the country next day, क्योंकि अगले दिन उन्हें देश छोड़ना ही है। But he had the courage to hear every lesson to the very last, लेकिन उनमें इतना साहस है कि वो प्रत्येक बच्चे का प्रत्येक पार्ट जो है अंतिम तक सुन सकते हैं। आफ्टर द राइटिंग, लिखने के बाद, we had a lesson in history, हमने इतिहास का एक पार्ट पढ़ा। And then the babies chanted, और उसके बाद छोटे बच्चे जो हैं उन्होंने बोलना शुरू कर दिया। देयर बा बी बी बो बू, ये एक तरह से बारखड़ी है। <laughs> आ, जैसे हम लोग हिंदी में पढ़ते हैं कै का की की कू कू के कई को, इस तरीके से पढ़ते हैं ना, ये बस ये वही है। तो छोटे बच्चे जो हैं उन्होंने प्राइमर में से ये पढ़ना शुरू कर दिया। Down there at the back of the room old Hauser had put on his spectacles, पीछे की तरफ कमरे में हमने देखा कि बूढ़ा हॉसर जो है उसने अपना चश्मा पहन लिया। And holding his primer in both hands, और उसने अपनी प्राइमर यानी कि यहाँ जैसे देख सकते हैं इन्होंने अखबार पकड़ रखा है, तो अपनी बारखड़ी की किताब दोनों हाथों से उन्होंने पकड़ रखी है। Spelled the letters with them, और जो भी लेटर्स हैं, जो भी वर्ण हैं, उनको स्पेल कर रहे हैं, उनका उच्चारण कर रहे हैं उनके साथ। You could see that he too was crying, और आप देख सकते थे कि ओल्ड हॉसर जो है वह भी रो रहा था। हिज वॉइस ट्रेम्बल्ड, उसकी आवाज, उनकी आवाज कांप रही थी। विथ इमोशन, भावनाओं के साथ। And it was so funny to hear him, और ये बहुत ही मतलब हंसा देने वाली घटना थी। मतलब उसको बोलता हुआ सुनकर के हँसी आ रही थी। हँसी क्यों आ रही थी? That we all wanted to laugh, कि हम सभी हंसना चाहते थे एंड क्राई, और रोना भी चाहते थे सेम ही टाइम। हंसना इसलिए चाहते थे क्योंकि उनको इस तरह बोलते हुए सुनना बहुत ही अजीब लग रहा था, मजाकिया लग रहा था। और रोना इसलिए चाह रहे थे क्योंकि परिस्थिति ऐसी है कि आज हमारी अंतिम क्लास होने वाली है। आह, how well I remember, अरे कितना अच्छे से मुझे याद है ये सब। The Last Lesson, आखिरी part. All at once the church clock struck 12, अचानक से जो चर्च की घड़ी है उसमें 12 बजे का समय हो गया, यानी कि चर्च क्लॉक जो है स्टक 12, उसने 12 बजे का संकेत दिया। Then the Angelus, यानी कि जो देवताओं की प्रार्थना होती है चर्च में 12 बजे के समय जो प्रार्थना की जाती है उसका समय हो गया था। एट द सेम मोमेंट, उसी क्षण, द ट्रम्पेट्स ऑफ पर्शियंस, दुंदुबी जो होती है जो पर्शियंस लोग बजाते हैं, सैनिक वाले जो बजाते हैं, ऐसे बाजे टाइप के होते हैं, आपने, अ, आर्मी की परेड वगैरह होती है तो उसमें देखा होगा कि अलग-अलग तरीके के वाद्य यंत्र बजाए जाते हैं। तो पर्शियंस के जो ट्रम्पेट्स थे उनकी आवाज़ आने लगी। रिटर्निंग फ्रॉम द ड्रिल, जो अपने ड्रिल कल भी बताया था युद्धाभ्यास से वापस लौट रहे थे। साउंडेड अंदर आर विंडोज, जो हमारी विंडो के नीचे वो आवाज़ आ रही थी। M Hamel stood up, M Hamel जो है वो खड़े हो गए, वेरी पेल, बिल्कुल बेजान से, उनका चेहरा जैसे बिल्कुल फीका पड़ गया हो। इन हिज चेयर, अपनी चेयर से उठे। I never saw him look so tall, और मैंने उन्हें कई बार देखा लेकिन आज तक वो मुझे इतने लंबे नहीं दिखे, मतलब वो बहुत अजीब से दिख रहे हैं, सामान्य से अलग हो गए। माय फ्रेंड्स, मेरे दोस्तों, ही सेड, उन्होंने कहा, आई, आई, यानी वो कुछ कहना चाहते हैं, बट समथिंग चॉक्ड हिम, लेकिन कुछ चीज से उनका गला रुंध गया। इतने भावावेश से हो चुके हैं, आँसू ऊपर तक आ चुके हैं, अब सांस भी ठीक से नहीं आ रही होगी I think, क्योंकि अगर मेरे साथ ऐसी स्थिति हो कि 40 वर्ष मैंने कहीं पर इंग्लिश पढ़ाई है और अचानक से ये हो कि भाई कल से यहाँ पर फ्रेंच या जर्मन पढ़ाई जाएगी और आज आपका अंतिम दिन है, और एक ही क्षेत्र में एक ही क्षेत्र के बच्चों को अगर मैंने पढ़ाया हो तो डेफिनेटली जिस समय अंतिम अलविदा कहने की बारी आएगी शायद मेरे भी मुँह से कोई शब्द ना निकल पाए, मैं भी शायद बस आँखों से या इशारों से कुछ बोल पाऊँ, लेकिन मुँह से बोल पाना शायद मेरे लिए भी थोड़ा सा मुश्किल होगा। तो बिल्कुल ऐसा ही उनके साथ हो रहा है। उनका गला एकदम से रुंध गया, रुक गया, चौक हो गया, बोल नहीं पा रहे। He could not go on, वो आगे कुछ बोल नहीं पाए। Then he turn to the black board, उसके बाद वो ब्लैक बोर्ड की ओर मुड़े। Took a piece of chalk, उन्होंने चौक का एक टुकड़ा लिया। And bearing on with all his might, जितना भी उनका साहस था उसे एक साथ जुटा करके, पूरे साहस को इकट्ठा करके, he wrote as large as he could, और उन्होंने बड़े-बड़े अक्षरों में लिखा जितना बड़ा-बड़ा वो लिख सकते थे। विवे ला फ्रांस, विवे ला फ्रांस का मतलब है फ्रांस की जय हो।
Then he stopped, उसके बाद वो रुक गए। Leaned his head against the wall, उन्होंने lean his head against the wall का मतलब होता है ऐसे झुक जाना। ये वॉल है, वॉल के सामने ऐसे आकर उन्होंने अपने सर को झुका लिया। एंड विदाउट अ वर्ड, और बिना एक शब्द कहे, ही मेड अ गेस्चर, उन्होंने हाथ से इशारा किया, टू अस, हम लोगों को, विथ हिज हैंड, अपने हाथों से, स्कूल इज डिसमिस्ड, विद्यालय समाप्त हो चुका है, खत्म हो चुका है, यू मे गो, आप लोग अब जा सकते हैं। इस तरीके से हमारा जो चैप्टर है, हमारा जो लेक्चर है, उसका यहाँ पर समाप्ति होती है, पूर्ण होता है यहाँ पर। तो गाइज उम्मीद करता हूँ आप लोगों ने अच्छे से एंजॉय किया होगा, समझा होगा। फ्रेंड्स की मनोदशा जो है आप उससे बहुत अच्छे से कनेक्ट हो पाए होंगे, बहुत अच्छे से कनेक्ट कर पाए होंगे कि फ्रेंड्स को कैसा महसूस हो रहा है। इसलिए मैं आप लोगों से यही रिक्वेस्ट करूंगा कि अब तक इलेवेंथ क्लास तक जो लापरवाही हमें करनी थी हमने कर ली, कोई बात नहीं, बीती ताही बिसार दे, आगे की सुध ले, जो हो गया उसे भूल जाओ, उसे छोड़ दो, लेकिन आगे की हमें सुध लेनी है, आगे के लिए हमें बहुत ही विचारशील होना है। हमारी विचारशीलता ये है कि अभी हमारे पास समय है और ये बिल्कुल सही समय है अपनी पढ़ाई को शुरू कर देने का, अपनी तैयारी को शुरू कर देने का बिल्कुल सही समय है। मतलब सबसे बढ़िया मुहूर्त आज का ही है, आज का मुहूर्त सबसे शानदार है, आज पढ़ाई शुरू कर दो। <laughs> तो गाइज आज से आप लोग पढ़ाई में लग जाएंगे और अब जब तक हमारा बोर्ड एग्जाम नहीं होता तब तक हम कॉन्टिन्यूसली पढ़ाई करेंगे। जैसे फ्रेंड्स अभी किन बातों को लेकर के दुखी हो रहा था कि मैंने पढ़ाई नहीं की, मैं इधर उधर टाइम पास कर रहा था, आप में से किसी एक की भी ऐसी स्थिति नहीं होनी चाहिए कि जब बोर्ड एग्जाम के लिए हम फेस करने के लिए सामने जाएं बोर्ड एग्जाम को, तब हमें लगे कि हाँ भाई मैं साल भर कहाँ टाइम पास कर रहा था। नहीं करना है टाइम पास, आज से ही कृत संकल्प हो जाइए, दृढ़ संकल्प ले लीजिए कि आज से बस पढ़ाई शुरू, और जब तक बोर्ड एग्जाम नहीं खत्म हो जाते तब तक मैं पढ़ाई किसी कीमत पर नहीं छोड़ूंगा, चाहे दस चीजें दूसरी छूट जाए। ठीक है गाइस, तो इसी उम्मीद के साथ all the very best, thank you very much, I will see you soon in my next lecture. Till that take care of yourself, bye bye, I will see you soon.